हलो दोस्तों कैसे हैं आप उमीद है आप सब अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ और एक बार फिर से आपके अपने चैनल ब्लॉग विस्टसकला पांडे में स्वागत है और देखिए चौराहे पर से हम लोग लोट रहे हैं बहुत भी परिसानियों का सामना करते हुए ब करके आरास्ते में बुसाई बाबा भी मिल गये थे वह भी विचारे तब तक बाई को देख रहे थे जब तक हम लोग गये थे और बताईएगा आप लोग कैसे हैं और इस कड़ी दो पहरी में हम लोग सामान लेने के लिए निकले उपर से इतनी परेशानी हुई लेकिन फि फिर घर वापस जा रहे हैं बाई को बनवा करके और शीन आप देखी रहे हैं इधर रोड का भी सीन देख लीजिए इतना अच्छा लग रहा है और बताईए दूस्तों आप रूप कैसे हैं और इस आंदार सीन आपको कैसा लग रहा है बहुत ही मन खराब हो जाता है जब कहें के लिए निकलिए और वो काम अच्छे से नहीं होता है कुछ ना कुछ बाधाएं आ जाती है तो लेकिन क्या किया जाएगा जीवन है तो इसमें कुछ ना कुछ बाधाएं परिसानियां आती रहेंगी उनका सामना करते हुए हमें अरकारी को पूरा करना ही है नए तो अभी तक तुम लोग पहुच चुके होते घर पे गंटों से यहां पर परिशान है किसी तरह से बन गई गाड़ी और अब जा रहे हैं धर देखें इतना अच्छा द्रेश्ची चारों तरफ का आपको दो राहे पर यहां का विसी नाम में पाद होती है चारों तरफ का देखते रहे हैं हमारे चैनल पर बने रहे हैं चारों तरफ का आ रहा है सामान भी ले लिए है जो लेना था अलकाप्री का सामान पाओड़ी दर देखें सड़के किनारे कितने अच्छे चिप्र लगे हुए हैं इससे चाया भी है बहुत अच्छा आने जाने वाले लोगों को आराम भी मिलता है फ्रेरों की चाया के नीचे लोग पहुच रहे हैं अपने घर की तरफ चल रहे हैं देखिए कितनी देर में पहुचते हैं तब तक रास्ते में भी कुछ लेना है वहां भी चलते हैं देखिए दोस्तों हमों इधार आगे हैं विकान के समोसे के राज को भी भूख लगी है ले लेते हैं कुछ खाने के लिए और तफिव चलते हैं घर पर देखिए कितना अच्छा सी इन ख्यारों पर अप्ता है और कितनी तेज धूप हुई है एकदम हम लोग परिशान हो गए इस धूप में लेकिन फिर भी किसी तरह से काम हो गया को कहीं और भी जाना था लेकिन नहीं जा पाए हो बाइक खराब होने के वज़ा से और बताईए अप लोग कैसे हैं वैसे इस दुकान की समोसा पकोड़ी सब बहुत ही पेमस है जब भी हम लोग लेना रहता है है इसे लेते हैं अब देखिए राज भी आ गया है अब चलते हैं घर किस तरह से चिल चिलाती धूप लेक्दम होई है अब बारात जा रही है सायर मुस्लिम किसी की साधी है अभी दिन में बारात जा रही है है अब हम लोग निकल रहे हैं दूसरे रास्ते से कि फाइनली दोस्तों हम लोग सारे बिघ्णवाधाओं को पार करते हुए किसी तरह इस धूप में घर वापस आ ही गया बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ा लेकिन सब कुछ सही से हो गया हम लोग आ गये घर वापस सही सलामत ठीक है अपना ख्याल रखिए सुरचित रहे टेक कियर बाबाई